Aamras Gola बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, तो चलिए बनाते हैं। स्टोन ग्राइंडर में डाल दीजिए एक मुट्ठी बादाम और एक मुट्ठी डालिए काजू और शक्कर डाल दीजिए स्वाद के अनुसार। अच्छे से कूट लेना है। इसमें जब कूटेंगे ना तो ड्राई फ्रूट के टुकड़े एक ही टाइप से नहीं आते हैं, थोड़े बड़े, थोड़े छोटे, थोड़े एकदम बारीक, थोड़ा पाउडर टाइप हो जाएगा। बहुत अच्छा बनता है, अलग ही टेस्ट आएगा। वैसे तो मिक्सर ग्राइंडर है, आसानी से आप ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन इसमें कुटे हुए ड्राई फ्रूट्स का अलग ही मज़ा आएगा आपको। Aamras Gola है ना, बहुत ही शानदार बनेगा, बहुत ही आसानी से बना लेंगे आप और बहुत टेस्टी वाला। शक्कर डाली है ना तो बहुत अच्छे से ग्राइंड हो जाएगा और बहुत बारीक पाउडर नहीं बनाना है, थोड़ा दरदरा सा ही पीसेंगे इसको। देख लीजिए ऐसे। काजू और बादाम डालने से थोड़ी मिठास अलग ही आ जाती है और थोड़ा गाढ़ापन भी आ जाता है। मैंगो पल्प को भी बनाने के लिए मैंने मिक्सर ग्राइंडर यूज़ नहीं किया है, हाथों से ही निकाला है। वन कप है और इसमें डालेंगे हाफ लीटर मिल्क। इसमें कच्चा दूध मत डालिएगा, दूध को पहले उबालना है, फिर ठंडा हो जाए फिर उसके बाद डालिएगा और उसकी क्रीम भी थोड़ी सी डाल दीजिएगा। डेढ़ से दो चम्मच के करीब क्रीम आप इसमें डाल सकते हो, स्वाद अच्छा आएगा। अब इसमें जो हमने काजू बादाम कूट के रखा है वो डाल देंगे। इसकी मिक्सिंग भी मैं मिक्सर ग्राइंडर में नहीं करूँगी, जस्ट सिंपल तरीके से बनाएंगे हम, नॉर्मली मिक्सिंग करेंगे। देख लीजिए आप, अब मैं ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ और ड्राई फ्रूट डालने के बाद आपको सिर्फ यदि मैंगो का फ्लेवर पसंद है तो ऐसे ही बना लीजिए और यदि थोड़ा डिफरेंट चाहते हैं तो इसमें इलायची भी कूट के डाल सकते हैं। तो अभी तो मैं ये ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ, इसको डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छा मीठा रहेगा ना तो जमाने के बाद जब इसको खाएंगे ना तो और अच्छा लगता है, फीका नहीं रहना चाहिए, तो स्वाद बहुत अच्छा आएगा। तो उस हिसाब से आप शक्कर इसमें डाल लीजिएगा। शक्कर को अच्छे से घोल लीजिए। इसको हम बहुत ही सिंपल तरीके से बना रहे हैं, ना ही दूध को हमने गाढ़ा किया है, ना ही कोई फ्रेश क्रीम डाली है। बहुत ही सिंपल तरीके से, जैसे घर में सारी चीज़ें रहती हैं अवेलेबल नॉर्मली, उन्हीं चीज़ों से बना रहे हैं। अब आप सोचेंगे कि आइसक्रीम जैसे बनेगा, बहुत गाढ़ी कुल्फ़ी बनेगी, ऐसा नहीं है। इसमें थोड़ा आइस फॉर्मेशन होगा।
तीन इलायची मैं इसमें कूट के डाल रही हूँ फ्लेवर के लिए। इलायची का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, अच्छी मिठास आ जाएगी, मिठास बढ़ जाएगी। अब इसको जमा लेंगे। आप चाहे तो स्टील के ग्लास में जमाइए या फिर स्टील की कटोरी में जमाइए। अभी ये मेरे पास पेपर ग्लास था तो मैं इसी में जमा रही हूँ। और इसके ऊपर फॉयल पेपर ऐसे रख दीजिएगा। देखो एक स्टील की कटोरी भी है। अच्छे से थोड़ा टाइट पकड़ के स्टिक डाल दीजिएगा। तो जमने के बाद ना जिस जगह पे पड़ी है स्टिक अभी उसी जगह पे रहेगी। अभी सबको अच्छे से फॉयल रैप करना है, स्टिक लगाना है और उसके बाद फ्रीज़र में रखना है ओवरनाइट। फ्रीज़र में ओवरनाइट रख देंगे, फिर दूसरे दिन आप खाइए। बहुत अच्छे से जम जाएगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा। फ्रीज़र तो मेरा बहुत भरा हुआ है, फिर भी मैंने इसको सेट कर लिया। अब इसको रख देते हैं ओवरनाइट जमने के लिए। देखिए दूसरे दिन अब चेक करते हैं। बहुत अच्छा बना है Aamras Gola. बस ऐसे हाथों से थोड़ा सा हल्का सा गर्म हो जाएगा, वार्म हो जाएगा तो Aamras Gola निकल आएगा बाहर। बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। जब इसको खाते हैं ना तो ऐसा लगेगा कि इसमें थोड़ी सी क्रस्ट आइस भी डाली हुई है। और आम का स्वाद, दूध का स्वाद, मलाई का स्वाद, काजू और बादाम का स्वाद और इलायची का फ्लेवर बहुत ज़बरदस्त। मन भर के खाएंगे आप, बहुत ज़बरदस्त बनता है ये। आप बनाना Aamras Gola, बहुत ही टेस्टी बनता है।
ठंडी, मीठी और बहुत टेस्टी भी है।